नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आप देख रहे हैं माई फंडामेंटल। तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं stove kraft IPO के बारे में। आज इसका क्या GMP चल रहा है, यानी कि आज इसका ग्रे मार्केट में क्या प्रीमियम चल रहा है, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आपको अच्छे से पता है सेंटीमेंट्स के कारण जो GMP है, चाहे वो किसी भी आईपीओ का हो, वो आपको गिरता हुआ दिख रहा है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि हो सकता है कि और ज़्यादा गिरे। आपको जो डीपली क्लैरिफिकेशन मिलेगी वो बजट वाले दिन ही मिलेगी, यानी कि आपको कल ही मिलेगी पूरी क्लैरिफिकेशन। और कल के दिन मैं इस पे ज़रूर वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि GMP यहां से बढ़ेगा या फिर कम होगा। आज की बात करेंगे हम कि आज कितना चल रहा है। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपका कोई क्वेरी या डाउट है तो आप हमें इंस्टाग्राम या फिर टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। दोस्तों इसका जो अलॉटमेंट है वो होगा दो तारीख को और इसकी लिस्टिंग पाँच तारीख को होनी है, इसलिए ये डेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज इसका GMP देखते हैं क्या चल रहा है। तो दोस्तों जो grey market premium है वो आपकी स्क्रीन के ऊपर है और आप साफ-साफ देख सकते हैं ये आपको कम होता हुआ दिख रहा है। सत्ताईस जैन को ये साठ रुपए के आसपास था और आज की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये तीस रुपए के आसपास पहुंच चुका है। तीस जनवरी की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये चालीस पे चल रहा था और कॉन्टीन्यूसली आपको गिरावट दिखाई दे रही है। अगर आपको ये अलॉटमेंट हुआ तो आपको डेफिनेटली चिंता होगी कि आगे मुझे क्या करना चाहिए। लगभग सत्ताईस टाइम्स रिटेल इन्वेस्टर्स ने इसको सब्सक्राइब किया है। तो ये हमारे लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है कि अगर ये डिस्काउंट पे लिस्ट होता है, जैसे कि आईआरएफसी लिस्ट हुआ है, तो ऐसी अगर कोई सिचुएशन खड़ी हो जाती है, पाँच परसेंट या आठ परसेंट का गिरावट हमें देखने को मिल जाता है, तो हमें आगे क्या करना चाहिए? क्या हमें ये स्टॉक आईआरएफसी की तरह लॉन्ग टर्म होल्ड करना चाहिए या फिर हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए लॉस बुक करके? उसके बारे में भी मैं इसी वीडियो में आपको बताने की कोशिश करूंगा। बट आज इतना वीडियो लंबा नहीं रखूंगा। एक फरवरी या दो फरवरी को मैं इस पे डीप वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि अगर आपको अलॉटमेंट हो गया है तो आपकी आगे की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। तो चलिए बात करते हैं इसके फंडामेंटल्स की, फिर हम डिसाइड करेंगे कि आगे हमें क्या करना चाहिए। तो दोस्तों फंडामेंटल्स दिखाने से पहले मैं आपको कंपनी की स्ट्रेंथ के बारे में बताना चाहता हूं, जिसको आपका जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि सेंटीमेंट्स की वजह से अगर एसबीआई कार्ड्स जैसी कंपनियां नहीं बच पाई तो ये कहां बच पाएगी। पर्सनली मैंने भी इस आईपीओ को सब्सक्राइब किया है और इसकी स्ट्रेंथ को देखते हुए ही मैंने इसको सब्सक्राइब किया है। खुदा ना खास्ता अगर डिस्काउंट पे लिस्टिंग हो गई सेंटीमेंट्स की वजह से तो हमें ये स्ट्रेंथ ही बचाएंगी। तो दोस्तों अगर मैं स्ट्रेंथ की बात करूँ तो one of the largest kitchen appliance company in India, जो डेफिनेटली हमारे लिए एक एडवांटेज है।
एक और चीज़ जो मैं बताना चाहता हूँ कि ये अपना माल बड़ी बड़ी कंट्रीज़ में भी सप्लाई करते हैं, जैसे कि यूएसए हो गया, मैक्सिको हो गया, कतर हो गया, श्रीलंका हो गया, फिजी जैसी कंट्रीज़ में ये अपना माल सप्लाई करते हैं। डिवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, स्ट्रॉन्ग ब्रांड नेम है जो डेफिनेटली आपको बचाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है इनका और वेल इक्विप्ड मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है जो हमारे लिए बहुत बड़ी एडवांटेज है और यहाँ से हमें राहत देती है। हालांकि इसकी डिस्काउंट पे लिस्टिंग नहीं होनी चाहिए, बट सेंटीमेंट्स अगर ख़राब हुए, अगर गवर्नमेंट बजट वाले दिन अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा नहीं उठा पाया तो हमें कोई बचा भी नहीं सकेगा। कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी की अगर मैं बात करूँ तो कंसिस्टेंट है। अगर आप मार्च 18 की छोड़ दें बात, वहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं वहाँ पे इनको लॉस हुआ था 120 करोड़ का, और वहाँ के बाद आप देख सकते हैं कंपनी कंसिस्टेंट ग्रोथ दिखा रही है। मार्च 31 19 में इन्होंने 7.36 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया था। उसके बाद अगर, अगर मैं लेटेस्ट बात करूं सितंबर की तो 287.76 करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट दिखाया है, जो डेफिनेटली हमारे लिए बहुत ही बढ़िया है। एक चीज़ जो मैं आपको बोलना चाहता हूं कि अगर इसकी डिस्काउंट पे लिस्टिंग हो गई तो आप अगर इसको 10 से 15% के स्टॉप लॉस पे सीएमपी पे यहाँ पे भी ये लिस्ट होता है, अगर वहाँ पे अगर आप दोस्तों इसको स्टॉप लॉस लेके चलेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। हालांकि इसकी डिस्काउंट पे लिस्टिंग नहीं होनी चाहिए, बहुत ही बढ़िया कंपनी है, बट अगर सेंटीमेंट्स ख़राब हैं तो आप कुछ नहीं कर सकते वेट के अलावा। डिस्काउंट पे लिस्टिंग नहीं होनी चाहिए, बट IPO market है तो इसमें कुछ भी हो सकता है, इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते। एक चीज़ जो है मैं आपको कंफर्मेशन के तौर पे बता सकता हूँ कि 2 तारीख को मैं कंफर्म बता दूंगा कि ये डिस्काउंट पे लिस्ट होगा या फिर प्रीमियम पे। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।